हेलो डियर स्टूडेंट्स, कहते हैं worksheet number ten for the class seven science fourth November की आपकी ये WORKSHEET है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और दोनों MediumsDIRECTORATE में हम इकट्ठे ही करेंगे इस WORKSHEET को। Let's start this WORKSHEET. Photosynthesis. Photosynthesis यानी कि प्रकाश संश्लेषण, ये हमारा आज का टॉपिक है। प्रकाश संश्लेषण क्या होता है और इंग्लिश में इसे कहते हैं फोटोसिंथेसिस। ओके, तो करते हैं स्टार्ट। ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। सबसे पहले हमें जानना होगा कि ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन या स्वपोषण क्या होता है। The mode of nutrition in which an organism prepare its own food is called autotrophic nutrition. For example, green plants do autotrophic nutrition. तो ऐसा मोड जिसके, अ, द्वारा पौधे या फिर कोई भी ऑर्गेनिज्म अपना खाना खुद से बनाता है वो ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कहलाता है। ठीक है, स्वपोषण की बात करें तो पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं बनाता है, स्वयं तैयार करता है, उसे हम स्वपोषण कहते हैं। और उदाहरण के लिए फॉर एग्जांपल ऐसे कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म हैं, तो वो बच्चों ग्रीन प्लांट्स हैं जो कि अपना खाना खुद बनाते हैं। हरे पौधे जो होते हैं वो अपना स्वपोषण करते हैं। नेक्स्ट आपको रेड लाइन ये दिखाई देगी, but how they do so, परंतु वे ऐसा किस तरह करते हैं। तो बच्चों मैं आपको बताती हूँ कि ये फोटोसिंथेसिस की वजह से करते हैं। ठीक है, और यही प्रोसेस है जिसकी वजह से वो अपना खाना बना पाते हैं, अदरवाइज उनकी कोई किचन थोड़ी होती है। तो आज की WORKSHEET में हम फोटोसिंथेसिस को ही डिटेल में जानेंगे। ठीक बच्चों, leaves are the food factories of plants. The synthesis of food in plants occurs in leaves. तो जो लीव्स होती हैं, पत्तियां जो होती हैं, वो पौधों में खाद्य फैक्ट्रियां होती हैं, यानी कि खाना बनाने की फैक्ट्री समझ लीजिए। पादपों में खाद्य का निर्माण पत्तियों में होता है। ये वही बात हुई कि हम ये कह सकते हैं कि जो पौधों की किचन है, जहाँ खाना बनता है, वो कहाँ है, वो पत्तियों में है, यानी कि पत्तियाँ ही खाना बनाने का काम करती हैं। ठीक है, और पूरे पौधे के लिए वो खाना बनाती हैं और वो खाना जो है जिस भी फॉर्म में वो बनाती हैं वो पूरे पौधे में पहुंचता है। ठीक है, तो ये प्रकाश संश्लेषण की ही प्रक्रिया है जिसके द्वारा पौधे भोजन बनाएंगे। ठीक है, तो अब ये देखिए इस पिक्चर में आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। ये पौधा है, ठीक है, इसमें आप देख रहे हैं इसकी जो पत्तियां हैं वो ग्रीन कलर की होती हैं। तो ग्रीन कलर का जो पार्ट है यानी कि हरे रंग के पत्ते, वो क्या करेंगे, फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया को पूरा करेंगे। उसके लिए उसे क्या-क्या चाहिए होता है, जैसे हमें खाना बनाने के लिए मान लीजिए हम कोई सब्ज़ी बना रहे हैं तो उसके लिए हमें रॉ वेजिटेबल, कच्ची सब्जियां चाहिए होंगी, कुछ मसाले, तेल, नमक, है ना, ये सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो इसी प्रकार पौधों को भी किन-किन चीज़ों की ज़रूरत होती है, वो हैं, सबसे पहले उन्हें चाहिए सनलाइट। ठीक है, अ, जो लाइट एनर्जी है वो उनको सनलाइट यानी कि सूरज के प्रकाश से मिलती है। उसके बाद उनको एनवायरनमेंट में जो कार्बन डाइऑक्साइड है हमारे एनवायरनमेंट में जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है उसको भी वो इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, और ऑक्सीजन को वो उस टाइम छोड़ देते हैं, ठीक है। उन्हें चाहिए क्या होता है? कार्बन डाइऑक्साइड अपना खाना बनाने के लिए। उसके अलावा उन्हें वाटर और मिनरल्स चाहिए होते हैं, पानी और खनिज लवण, जिसे वो अपनी जड़ों के द्वारा मिट्टी से सोख लेते हैं। और इसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है वो क्या है? क्लोरोफिल। क्लोरोफिल कहाँ होता है? क्लोरोफिल हरे रंग की पत्तियों में होता है, ठीक है। क्लोरो का मतलब ही क्या है? ग्रीन कलर। तो ग्रीन कलर जो है, ये क्लोरोफिल जो है वो कहाँ है? पत्तियों में है, ठीक है। Chlorophyll, sunlight, carbon dioxide gas और वाटर एंड मिनरल्स, इन चार चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है पौधों को खाना बनाने के लिए और ये फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया को करने के लिए। आगे आपको इसी के बारे में डिटेल्स दिए गए हैं। The leaves have a green pigment called chlorophyll. पत्तियों में एक हरे रंग का वर्णक होता है। वर्णक मतलब ये रंग ही है और ये हरे कलर की जो वर्णक है उसी की वजह से पत्तियों का रंग हरा होता है। और उस वर्णक का नाम अगर पूछा जाए तो वो क्या है? वो क्लोरोफिल है। इसकी स्पेलिंग को आप याद कर लीजिए। It helps leaves to capture the energy of the sunlight. और क्लोरोफिल क्यों काम करता है इस प्रोसेस में इतना इम्पॉर्टेंट? क्योंकि जो क्लोरोफिल है ना पत्तियों के अंदर, वो ही उसको मदद करता है कि वो सूरज के प्रकाश को एब्जॉर्ब कर सके। यह सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा का संग्रहण करने में पत्ती की सहायता करता है। The process by which green plants prepare food from carbon dioxide, water and presence of sunlight with the help of chlorophyll is called photosynthesis. तो वह प्रक्रिया जिसके द्वारा हरे पादप क्लोरोफिल की सहायता से सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल से भोजन तैयार करते हैं, वो प्रक्रिया प्रकाश संश्लेषण कहलाती है। तो अभी हमने डिस्कस किया था ये जो अंडरलाइन किए गए वर्ड्स हैं इनकी ज़रूरत होती है फोटोसिंथेसिस में, जैसे कि क्लोरोफिल, कार्बन डाइऑक्साइड, जल, खनिज और हमारा सूरज का प्रकाश और chlorophyll. Carbon dioxide from air is taken in through the tiny pores present on the surface of the leaves. तो कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो हवा से मिल जाती है उन्हें, और ये क्या हो जाती है, पौधे की जो पत्तियां हैं उनके अंदर वो कैसे जाती है? हवा में कार्बन डाइऑक्साइड की पत्तियां, पत्तियों की सतह से जो छोटे-छोटे छिद्र होते हैं उनके माध्यम से अंदर जाती है, ठीक है। छोटे-छोटे छेद होते हैं पत्तियों को अगर हम माइक्रोस्कोप से देखेंगे, हमें अपनी आंखों से तो नज़र नहीं आएंगे, लेकिन माइक्रोस्कोप से उसके ऊपर छोटे-छोटे छेद नज़र आते हैं। और ये जो पोर्स हैं, ये जो छिद्र हैं, इन्हें हम क्या बोलते हैं? स्टोमेटा कहते हैं। हिंदी में इसे हम रंध्र कहते हैं, ठीक है। ये वर्ड है यहाँ पर स्टोमेटा या फिर रंध्र।
These pores are called stomata and these pores are surrounded by guard cells. ये यहाँ पर स्टोमेटा की आपको पिक्चर दिखाई गई है और जो इसके आसपास ये डॉट डॉट्स हैं वो गार्ड सेल्स कहलाती हैं और जो पोर होता है उसे हम स्टोमेटा पोर कहते हैं। ठीक है, मैं इसको जूम करके दिखाती हूँ आपको। यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये जो बीच में पोर बन गया है, छिद्र बन गया है, वो क्या कहलाता है? वो स्टोमेटा या रंध्र कहलाता है। ठीक, और जो बाहर यहाँ आपको कुछ डॉट्स दिखाई दे रहे होंगे उनको द्वार कोशिकाएँ या फिर गार्ड सेल्स कहते हैं। इस बात को याद रखेंगे, ये गार्ड सेल्स होती हैं। अब आगे बढ़ते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन में। Water and minerals are transported to the leaves by the vessels which run like pipes throughout the plant. ये थोड़ी सी आप बड़ी क्लास में जाएँगे तब आप इसको और डिटेल में जानेंगे कि जो जल और खनिज हैं वो वाहिकाओं के द्वारा यानी कि पतली पतली ट्यूब्स के द्वारा पौधे के सारे भागों तक पहुंचाया जाता है, पत्तियों तक भी जाता है। कौन? वाटर और मिनरल, मिनरल्स यानी कि जल और खनिज। कुछ नली होती हैं पौधे के अंदर जो कि पादप में एकदम समान रूप से फैली होती हैं और इसको, इसके संवहन का काम करती हैं, इसको पहुंचाने का, इसको ट्रांसफ़र, इसको ट्रांसपोर्ट करने का काम करती हैं। The solar energy, solar energy की बात करते हैं, is captured by the leaves and stored in the plant in the form of food. ये क्या हो जाती है? सोलर एनर्जी जो है वो पौधों के अंदर कैप्चर हो जाती हैं, पत्तियों द्वारा सौर ऊर्जा संग्रहित हो जाती है और पादप में खाद्य के रूप में संचित हो जाती है। ठीक है, the sun is the ultimate source of energy for all living organisms. तो सूरज जो है वो सभी जीवित जीवों के लिए ऊर्जा का अंतिम स्रोत होता है, मेन स्रोत होता है। ठीक है, अब क्वेश्चंस की बात करें बच्चों तो चार क्वेश्चन आपको दिए हैं वो जो कि बहुत ईजी हैं। व्हाट इज फोटोसिंथेसिस? तो photosynthesis is the process by which plants make their food. प्रकाश संश्लेषण क्या है? तो प्रकाश संश्लेषण वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा पौधे अपना भोजन बनाते हैं। इसको अगर आप डिटेल में लिखना चाहें तो इसे कंप्लीटली भी लिखेंगे कि इसमें किस किस की चीज़ की ज़रूरत होती है। तो बच्चों फर्स्ट क्वेश्चन के आंसर के लिए इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स यहाँ से यहाँ तक लिखेंगे इसका आंसर। द प्रोसेस, ये प्रोसेस का पूरा इसमें समझाया गया, अभी हमने डिस्कस किया था, दोबारा नहीं करेंगे। अगर समझ नहीं आया तो वीडियो को आप, अ, बैकवर्ड करके आप देख सकते हैं। हिंदी के लिए आप यहाँ से लिखेंगे, उस प्रक्रिया को पूरा डिस्क्राइब किया गया है प्रकाश संश्लेषण को। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है बच्चों वो है कि स्टोमेटा क्या होते हैं या रंध्र से आप क्या समझते हैं। तो इसके लिए भी आप आंसर यहाँ से लिखेंगे, the small pores in the leaves.
are called stomata. ठीक है, इसको डिस्क्राइब करने के लिए हम लिखेंगे यहाँ से carbon dioxide from air is taken in through the tiny pores present on the surface of the leaves and these pores are called stomata. और इसकी पिक्चर भी आप ड्रॉ कर लेंगे बच्चों, कई बार इसकी पिक्चर आपको ड्रॉ करने के लिए भी दी जा सकती है टेस्ट में। तो तैयारी पूरी रखें, एग्जाम्स जल्दी ही होने वाले हैं। हवा से कार्बन डाइऑक्साइड पत्तियों की सतह पर मौजूद छोटे छिद्रों के माध्यम से लिया जाता है और इन छिद्रों को ही हम क्या कहते हैं, स्टोमेटा या रंध्र कहते हैं। अगला जो प्रश्न है, सूर्य ऊर्जा का चरम स्रोत है, कैसे इसे स्पष्ट करना है। सूर्य ऊर्जा का चरम स्रोत है, कैसे इसे स्पष्ट करना है। तो यह सन इज द, इसके आंसर को मैं रिपीट कर देती हूँ, आप वहाँ से लिखेंगे। Sun is the ultimate source of energy for all the living organisms. इसके लिए हमें एक्सप्लेनेशन देना है, तो हम लिख सकते हैं कि yes, sun is the ultimate और main source of energy. Sun is the main source of energy. Plants make their food from the sunlight and other animals eat these plants for food, and big elements eat small elements also, uh, small animals also. ठीक है, तो इस प्रकार ये जो सन है वो ही मेन सोर्स कहलाता है एनर्जी का। ये चेन चलती रहती है, लेकिन शुरू कहाँ से होती है, सन से, क्योंकि सन की जो एनर्जी है, लाइट एनर्जी, उसी का इस्तेमाल करके पौधे अपना भोजन बना पाते हैं। हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स भी लिखें, सूर्य प्रकाश का चरम स्रोत है। पौधे सूर्य के प्रकाश से भोजन बनाते हैं और अन्य जीव पौधों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं। किस प्रकार? कुछ जो एनिमल्स हैं, कुछ जीव ऐसे हैं जो डायरेक्टली पौधों को खाते हैं और कुछ ऐसे जीव हैं जो कि छोटे एनिमल्स को खाते हैं। इस प्रकार हमारी फूड चेन भी चलती रहती है और वो शुरू होती है बच्चों सूरज के प्रकाश से ही भोजन का बनना, इस एनर्जी का इस्तेमाल होना शुरू होता है। तो इस प्रकार आप इसका आंसर लिख सकते हैं। अगला प्रश्न देखें तो question number four is leaves are the food of dash of food dash of plants, यानी कि पत्तियां पादप की खाद्य डैश होती हैं। तो हम इसमें लिख सकते हैं फूड स्टोरेज लिख सकते हैं इंग्लिश में, या खाद्य भंडार भी हम इसमें लिख सकते हैं। जैसे कि WORKSHEET में दिया है तो leaves are the food factories, यहाँ हम लिखेंगे फैक्ट्रीज, ठीक है, खाना बनाने के कारखाने, और हिंदी में पत्तियां पादप की खाद्य फैक्ट्रियां होती हैं। इस प्रकार इसकी स्पेलिंग लिखेंगे। तो बच्चों ये है आपकी WORKSHEET, WORKSHEET नंबर टेन। पिछले भी WORKSHEET आप सारी कंप्लीट कर लीजिए, प्लेलिस्ट से आप सारी WORKSHEETS को देख सकते हैं, वहाँ से कंप्लीट कर सकते हैं। Thanks for watching this video, share with your friends also and subscribe the channel for more videos. Thanks.